प्रोजाना ताजा खबरे पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाई लेटेस खबरे सबसे पहले मुकेश अमबानी को नए बिजनेस के लिए चाहिए सतर हजार लड़के मुंबई में रहना खाना फ्री और मूटी सालरी भी कई बार ऐसा देखा गया है कि आपके पास कई तरह के आईडिया तो होते हैं लेकिन पैसों की सोचकर आप उस आईडिया पर काम नहीं कर पाते लेहाजा आपको अपना आईडिया छोड़ना पड़ता है लेकिन अब जिन्ता की कोई बात नहीं है अगर आपके आईडिया में दम है तो देश के सबसे अमीर इंसान मुकेश अंबानी बिजनेस करने में आपकी मदद करेंगे यहीं नहीं अगर आपका आईडिया पसंद आया तो उसमें पैसा लगाने पर विचार किया जा सकता है आईए जानते हैं कि कौन सा है ये बिजनेस और इसके लिए आपको क्या करना होगा क्या है योजना दरसल मुकेश अंबानी की कमपनी Reliance Industries ने जान जनेक्स्ट प्लेट फार्म विक्सित किया है जो नए आईडिया वाले स्टार्टक को अपने जी ओ एको सिस्टम की मदद उपलब्द कराता है यहाँ पर कमपनी के एक सपर्प्स की सलह से लेकर ट्रेनिंग तक की मदद उपलब्द कराते हैं यहाँ पर लोग अपने बिजनेस आईडिया कभी दिय सकते हैं आपको बता दें कि Reliance Industry हर तीन महिने में एक नया प्रोग्राम शुरू करती है जिसके तहट नए लोगों को जोड़ा जाता है और उन्हें ट्रेनिंग दी जाती है आपको क्या करना होगा अगर आपके पास इससे जोड़ा कोई आइडिया है तो आपको उसे कमपनी के पास भेजना होगा कमपनी इसे अपनी जूरी मेंबर्स के सामने रखेगी अगर आपका आइडिया सेलेक्ट हो जाता है तो कमपनी आपको टीन महीने की ट्रेनिंग देगी इस ट्रेनिंग में आपको बिजनेस शुरू करने से लेकर उसे सक्फल बनाने के तरीकों को बताया जाएगा निवेश भी करेगी कमपनी हाला कि Reliance का Jio Platform कोई venture capital firm नहीं है लेकिन फिर भी कमपनी ऐसे प्रोजेक्ट में निवेश करती है जो Jio या कमपनी के लक्षे को पूरा कर सकती है मतलब आपके पास ऐसा आइडिया है जिससे Reliance या Jio को आगे बढ़ाने में मदद मिलेगी तो कमपनी आपके प्रोजेक्ट पर निवेश भी कर सकती है ऐसे करना होगा आवेदन कमपनी की इस योजन से जुड़ने के लिए आपको कमपनी की वेबसाइट www.gyantrenext.com पर जाकर आवेदन करना होगा इसमें आपको कमपनी के कुछ सवालों जबाब देने होंगे इस लिन पर आपको एक आवेदन पत्र भी मिलेगा आवेदन भरने के बाद कमपनी आपसे संपर्क करेगी आपको बता दें कि कमपनी द्वारा चुने गए आईडियाज को देश के सबसे अच्छे स्टाउट अप से जुड़े लागों से संपर्क कराया जाता है और हर तरह की मदद मुहया कराई जाएगी